Hello friends, welcome back to our channel Nilam creative art work में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं ये खूबसूरत सा jewellery box. और ये देखो कितना खूबसूरत ये jewellery box बन के बाहर आया है। और दूसरा हम बनाने वाले हैं ये फ्लावर पॉट। आप देख सकते हो कि किस तरीके से ये फ्लावर पॉट दिखता है। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो हीट बेल आइकन है उसको हीट करना मत भूलिएगा, ताकि मैं जब भी, भी वीडियो अपलोड करूँ तो पहले आपको वीडियो मिल जाए। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ये मिठाई का बॉक्स लिया है, आप कोई भी बॉक्स यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने ये पेपर बुक मंगवाया था अमेज़ोन से। अगर आपको ये बुक चाहिए तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, तो आप वहाँ जाके चेक कर लेना। और उसमें काफ़ी अच्छे अच्छे प्रिंट आउट बने होते हैं, तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से प्रिंट आउट है। और उसमें हर एक प्रिंट के दो दो पेपर होते हैं और ये काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं। तो चलो अभी हम बनाते हैं। तो यहाँ पे पहले हम ये बॉक्स को एक्रिलिक कलर से हम पेंट करेंगे। अगर आपके पास जैसो है तो आप जैसो भी यूज़ कर सकते हो। तो ये हम कलर हम पूरे बॉक्स पे अप्लाई करेंगे। तो इस तरीके से हम पूरे बॉक्स पे ये वाइट कलर हम कर देंगे। और अभी ये हमारा सूख के रेडी हो गया है। और अभी हम स्टिक करेंगे ये पेपर। तो ये पेपर हमने लिया है, हमको इसको अभी फाड़ना नहीं है। डेकोपाज पेपर में हम फाड़ के यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पे बहुत नज़दीक में प्रिंट बने हैं तो मैं उसको फाड़ूँगी नहीं। अगर मैं फाड़ूँगी तो उसका दूसरा जो प्रिंट बना रहेगा वो भी शायद फट जाएगा। तो इसके लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ ये पेंट ब्रश। तो आप कोई भी पेंट ब्रश ले ले लो और उसको थोड़ा पानी में भिगा दो और जितना पोर्शन आपको चाहिए वहाँ पे आप पानी लगा दो। तो इस तरीके से आपको अप्लाई करना है। आपको इस तरीके से अप्लाई करके फिर उसको आपको टेयर करना है। अगर आपके पास डेकोपाज नैपकिन है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। वो काफ़ी थिन लेयर होती है तो वो का, काफ़ी अच्छे से वो स्टिक हो जाता है, तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे हमको धीरे धीरे उसको पानी अप्लाई करना है और उसको टेयर करना है और वो आराम से टेयर हो जाएगा।
तो ये हमारा टेयर हो गया है और अभी जो उसका साइड पोर्शन है, वहाँ पे भी हम पानी अप्लाई करेंगे और उसको धीरे धीरे हम उसको भी टेयर कर देंगे। तो आपको इस तरीके से उसको टेयर करना है।
और यहाँ पे मैंने सभी कट करके रख दिए हैं और अरेंज भी कर दिया है कि किस तरीके से मुझे उसको रखना है। तो ये देखिए, ये बहुत ठीक थोड़ा लेयर होता है डेकोपाज नेपकिन से, तो हम उसको अभी थोड़ा पतला करेंगे। तो उसको हम थोड़ा सा पानी में भिगाएंगे और उसके जो ऊपर का पोर्शन होता है, ऊपर की एक लेयर होती है पेपर की, वो हम धीरे-धीरे उसको रिमूव करेंगे। तो आप देख सकते हो इस तरीके से आपको हल्के हाथ से उसको इस तरीके से आपको उसको रिमूव करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना थिन पेपर ये बन रहा है। तो इसी तरीके से आपको पानी में थोड़ा-थोड़ा भिगाते जाना है और उसको एक्स्ट्रा जो ऊपर का लेयर है वो आपको रिमूव करना है। और यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप यहाँ पे जल्दबाजी नहीं करेंगे। अगर आप थोड़ा भी आपने ज़्यादा प्रेस करके उसको किया तो आपका पेपर फट जाएगा। तो यहाँ पे आप पेशेंसली काम करिएगा। तो आप धीरे-धीरे इस तरीके से सभी पेपर को इस तरीके से पतला पेपर बना सकते हो। तो ये देखिए, ये हमारा बनके रेडी हो गया है और काफ़ी ये पतला लेयर दिख रहा है। तो इसी तरीके से मैं सारे पेपर्स को पतला बना दिया है। और यहाँ पे मैं ये मॉड पॉज ग्लू बनाया है, ये होममेड मॉड पॉज ग्लू है। यहाँ पे हम ग्लू लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और ये बन जाएगा मॉड पॉज ग्लू। तो यहाँ पे पहले मैंने मॉड पॉज ग्लू अप्लाई किया है और उसके बाद मैंने ये पेपर स्टिक किया है। और जे जो ये ब्रश हम यूज़ कर रहे हैं उसको स्टिक करने के लिए, वो आप ध्यान रखिएगा कि वो ड्राई ब्रश होना चाहिए। वेट ब्रश से आपको अभी उसको अप्लाई नहीं करना है। तो इस तरीके से आप ब्रश की मदद से उसको अच्छे से स्टिक कर दो और एक बार स्टिक हो जाता है फिर आप उस पर मॉड पॉज ग्लू का ब्रश उसको लगा सकते हो। तो इस तरीके से आपको अप्लाई करना है। और इसी तरीके से मैं सारे पेपर को स्टिक कर दूंगी।
तो ये हमारा स्टिक करके रेडी हो गया है और जो भी पेपर था उस पर मैंने मॉड पॉज ग्लू लगा दिया और जो नीचे का पोर्शन था उस पर मैंने ग्रीन कलर अप्लाई कर दिया है। और यहाँ पे कलर के बारे में बताऊंगी मैं आपको। तो यहाँ पे आपका जो डेकोपाज पेपर है उस, उससे मिलता जुलता कलर ही आपको बेस कलर बनाना है और फिर उसको अप्लाई करना है, जिस तरीके से मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है। और यहाँ पे कुछ पत्तियाँ बनी थी, लीफ बने थे, वो उतने इन्हांस नहीं हो रहे थे, तो मैंने इस तरीके से उसको इन्हांस करने की कोशिश की है। और यहाँ पे जो पर्पल फ्लावर्स थे उसको भी मैंने थोड़ा इन्हांस कर दिया है। तो आप उसका सिमिलर कलर बना के उसका जो थोड़ा इफ़ेक्ट है उसको आप इन्हांस कर सकते हो। तो यहाँ पे इसी तरीके से मैं ये जो मरून कलर है, मर, मरून कलर के फ्लावर्स है उसको भी मैं इन्हांस कर दूँगी और गोल्डन कलर के जो फ्लावर्स है उसको भी मैं इन्हांस करूँगी। तो इस तरीके से आपको कलर मैच करते हुए आपको फ्लावर्स पे इस तरीके से करना है। तो ये हमारा बनके रेडी हो गया है। और अभी जो हमने ग्रीन बेस लगाया है उस पे हम पोल्का डॉट्स बनाएंगे। तो इस तरीके से हम पोल्का डॉट बना देंगे और ये पोल्का डॉट बहुत ही खूबसूरत इफेक्ट देता है। तो ये आप देख सकते हो कि इस तरीके से, किस तरीके से उसका इफेक्ट दिख रहा है। और यहाँ पे मैंने जो ये बीच में लगाया था तो वहाँ पे थोड़ा उसका इफ़ेक्ट अच्छा नहीं लग रहा था, तो वहाँ पे मैं गोल्डन कलर दे दूँगी। तो अभी ये हमारा ड्राई होके, कम्प्लीटली ड्राई होके रेडी है। उसके बाद ही आपको ये जो मॉड पॉज ग्लू है उसका आपको ये एक कोट करना है। ये कोट हम इसके लिए करते हैं ताकि आपने जो कलर किया है बॉक्स पे और जो आपने जो पेपर यूज़ किया है वो अच्छे से सिक्योर हो जाए। इसके लिए ही हम ये मॉड पॉज ग्लू अप्लाई करते हैं। और ये ग्लू एक बार सूख जाएगा उसके बाद आप उसको दूसरा कोट दीजिए ताकि वो अच्छे से सिक्योर हो जाए। और जब भी आपको उसको वाइप्स करना है तो गीले कपड़े से आप उसको वाइप्स कर सकते हो। और आप देख रहे हैं कि ये कितना खूबसूरत सा हमारा jewellery बॉक्स बनके रेडी हो गया है। अगर आपको मेरा ये jewellery बॉक्स पसंद आया है तो एक लाइक तो बनता है, तो आप मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना और सबके साथ में शेयर भी करना। और ये देखिए आपकी ज्वेलरी इसमें आप रख सकते हो और ये आपका बन जाएगा jewellery बॉक्स रेडी।
और इसमें आप आपकी जो भी मनपसंदी चीज़ें हैं वो आप रख सकते हो। और आप ये देख रहे हो कि कितना खूबसूरत सा ये jewellery बॉक्स बन के बाहर आया है। तो आप भी उसे ज़रूर ट्राई करना। और अभी हम बनाएंगे ये फ्लावर वास। तो आप देख रहे हो कि ये किस तरीके से लगता है। तो इसको भी मैंने डेकोपाज पेपर से ही बनाया है। तो देखते हैं किस तरीके से हमने इसको बनाया है। तो यहाँ पे मैंने एम्प्टी जार लिया है और आपके पास जो भी जार अवेलेबल है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने ये पेपर लिया है। तो ये मैंने अमेज़ॉन से मंगाया था, इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और यहाँ पे मैंने ये जार को इस तरीके से डैप डैप करके मैंने उसको कलर किया है। और यहाँ पे मैंने स्पॉन्ज की मदद से उसको कलर किया है। तो आप भी इस तरीके से उसको कलर कीजिएगा। तो अभी हमारा जार कुछ इस तरीके से दिखता है। और अभी हम लेंगे ये फ्लावर्स। तो यहाँ पे मैं दो फ्लावर्स कट करने वाली हूँ। तो ये मैंने दो फ्लावर्स कट किए हैं। तो इस तरीके से हम उसको रखेंगे। तो पहले मैंने उसको चेक कर लिया कि किस तरीके से मुझे उसको अप्लाई करना है। फिर आपको उसको ये जो पेपर है उसको मैंने पहले पानी में थोड़ा हल्का सा गीला किया है। इस बार मैं उसके ऊपर की लेयर नहीं निकालने वाली, क्योंकि ये काफ़ी पतला हो गया था, तो मैं उसको डायरेक्ट ही अप्लाई कर रही हूँ। और जब भी आप उसको अप्लाई करते हो तो आप एक बात का ध्यान रखो कि उसमें कोई भी एयर बबल नहीं होवे। अगर आपके एयर बबल उसमें रहेंगे तो आपका ये डेकोपाज अच्छा नहीं बनेगा। तो यहाँ पे आप कोशिश कीजिए कि इसमें एयर बबल्स नहीं रहे। और पहले जो हमने टेक्निक यूज़ किया था ड्राई ब्रश से उसको अप्लाई करने का, वही टेक्निक आपको इधर भी यूज़ करना है। और आपको धीरे-धीरे उसको स्टिक करना है और जो भी एयर बबल्स है उसको रिमूव करना है। और यहाँ पे भी एक बात मैं आपको बताऊंगी कि ये डेकोपाज करने में आप जल्दबाजी नहीं करिए, अदरवाइज़ आपका जो डेकोपाज आप कर रहे हैं वो अच्छा नहीं होगा। और उसी तरीके से मैं दूसरा फ्लावर्स भी अप्लाई कर दूंगी। तो इस तरीके से आपको एयर बबल्स हटाते जाना है और उसको स्टिक करते जाना है और वो आसानी से स्टिक हो जाएगा। और अभी एक बार मेरा ये स्टिक हो गया। अभी कलर, तो कलर के बारे में मैंने आपको बताया कि जो भी आपका डेकोपाज पेपर है उसका कलर का ही बेस बना के आप उसको अप्लाई कीजिए, तो वो काफ़ी अच्छा इफेक्ट दिखता है। तो यहाँ पे मेरे दो शेड में थे, इसीलिए मैंने दो शेड में उसको कलर किया।
और दोनों शेड को कुछ इस तरीके से मैंने उसको मैच किया है कि ये दोनों अलग नहीं दिखे और ये एक दिख के अच्छे से उसका लुक आए, कुछ इस तरीके से मैंने उसको अप्लाई किया है। तो आप भी कोशिश करना कि आपका जो दो अगर कलर आप करते हो तो दोनों इस तरीके से अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। तो आप देख सकते हो कि मैंने किस तरीके से उसको अप्लाई किया है और ये देखिए काफ़ी खूबसूरत सा दिख रहा है। और अभी मैंने ये कैप पे भी कलर कर दिया था। अगर आपको फ्लावर वास्केट नहीं यूज़ करना है तो आप इसमें कुछ भी सामान रख के आप यूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए ही मैंने ये लीड पे भी उसको वो पेपर लगा के मैंने कलर कर दिया है। अभी बारी आती है ये जो फ्लावर्स था उसकी थोड़ी सी खूबसूरती को इन्हांस करने की। तो यहाँ पे मैंने वही मरून कलर लिया और उसको थोड़ा उसका इफ़ेक्ट बढ़ा दिया। और उसी तरीके से यहाँ पे यहाँ पे जो लीफ बने थे उसको भी मैंने ग्रीन कलर करके उसको थोड़ा उसका ब्यूटी को इन्हांस कर दिया है। तो अभी हमारा जार कुछ इस तरीके से दिख के आया है। ये मुझे काफ़ी पसंद आया जार, ये काफ़ी अच्छा भी दिख रहा है। और अभी जब भी आपका ये पूरा कलर सूख जाए उसके बाद आप फिर से उस पर ये मॉड पॉज ग्लू अप्लाई कर दो ताकि ये आपका कलर और आपका पेपर दोनों सिक्योर हो जाए।
और ये हमारा फ्लावर वास बनके रेडी हो गया है। और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय।